मन नगजन पारवती जी तपश्य करके जब आवेशस संतूलन करने के लिए काली तो काली के बाद भगवान ने काली सब्द का कई बार संबोधन करीया श्यांवरण होने के कान तो उन्हें सब्द करने के देश्भान और दुष्टो कवध किया उसके बाद उन्हें महान तब किया और तब के प्रभाव से गोवर्ण हो गई तुन्हें महागवरी कहा गया है वो कमल पर वास करती है और इनका वाहन एक सिंग भी है वैसे कमल पर ही वास है इंका सिंखेंगं के ऊपर भी कमण रखती है, कमण में वास करती है, सिंगबायनी नहीं हैं, अश्ट भुजा और चार भुजा से महागावरी मानी िबान देख था है हमारे बुद्धी को जो महा तत्व कहा जाता है जो स्रिजनातमक और प्रमात्मा के आवा गवन से मुक्त करता है और जो अहमकार तत्व है जो हमें मानो बनने लेता है उस तत्व को सयमत करके हमें अपने सीचरों में करुणा रूपी अपने जल से सीच करफी और मणंोता केष्षा सब का प्रादुर्भाव का रूप है और सर्ष्टी का परम रूप ब्रमाद करते हैं इनके रुचिकर पुष्प दिब्व खिले हुए फूल जैसे गुलाब है कि अज़ेदेक की पुष्प होते हैं जो पूर्ण फिले होते हैं मेर्टि का गहीगाद कन होता है कि मेर्च सेटकह तरह समस्ति प्रजॡ़्सरी पश्न और शात्य में अपराजिता और कनय तरह काला नीला और भगवती महागवरी को तिब भोग जो आपके घर में नित्प्रती बनता हो जैसा विधान से कहां बिया है बिद्विदान में कहते हैं कि जैसे हमारे आशाधार बोजन चावल दाल पूरी सब्जीरूटी या अचार इसके साथ में मीठा अवश्वना चाहिए यह उड़कव हो गए मा के अराधना से ऐसा संसार में क्या है जो ना मिलता हो जैसे एक बार एक संत ने उतर दिया था कि कामदगीर में क्या नहीं क्या नहीं कि जो आपको नहीं मिल सकता आप जिस कामना से अराधना महागवरी करोगी निश्चित रूप से माँ आपको उसी तरी परिपूर कर देंगे